Welcome to my channel, my kitchen में आपका स्वागत है। जो लौकी खाना पसंद नहीं करते, वो भी मांग मांग के खाएँगे। जब आप मेरे बताए हुए तरीके से ये रेसिपी बनाएँगे और इसको बनाने के लिए मैंने एक लौकी ली है और लौकी को हिंदी में घिया भी बोलते हैं और यह पतली पतली लौकी होनी चाहिए, मोटे वाली नहीं होनी चाहिए और बिल्कुल कच्ची होनी चाहिए। इसके अंदर जो पके हुए बीज होते हैं वो नहीं होने चाहिए। और पहले तो हम लौकी को अच्छे से धो के कपड़े से पोंछ लेंगे और फिर उसके आगे पीछे के पार्ट को हटा के इस तरह से छील लेंगे। जैसे मैं छील रही हूँ, छीलर से नहीं छीलेंगे। अगर हम छीलर से छीलेंगे तो छिलका मोटा उतरेगा और हमें ज़्यादा छिलका नहीं उतारना है। इस तरह से छील लेना है और छीलने के बाद एक बार फिर धो के पोंछ के लिया है मैंने। अब हम इसके छोटे छोटे पीस कट कर लेंगे। थोड़ा सा पीछे का का हिस्सा हटा के इस तरह से कट कर लीजिए। और मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कैसी लगी वीडियो। और बेल को प्रेस करना ना भूलें। बेल को प्रेस करने से मेरी नई नई वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएंगे। और यहाँ पर मैंने लौकी को कट कर लिया है और बिल्कुल इक्वल इक्वल पार्ट में कट किया है। और इसके अंदर कोई पके हुए बीज नहीं है, यह कच्ची घिया थी। तो इस तरह से मैंने ऐसे कट करके एक बाउल में डाल लेंगे। आप चाहें तो एक बार फिर धो सकते हैं। एकदम नए और आसान तरीके से लौकी की सब्ज़ी बनाएंगे। और ये देखिए बिल्कुल अच्छे भी लग रहे हैं और एक बाउल में डाल लिए हैं। अब मैं एक कांच का बाउल लूँगी और उसके अंदर मैंने दो तीन चम्मच बेसन की डाली है, आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं। और आधा चम्मच डालेंगे अजवाइन, हाथ से मसल के डालिएगा। एक चम्मच डालेंगे हल्दी, एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच चाट मसाला और एक चम्मच भर के डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे अच्छा कलर आएगा। और टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिए नमक।
और बिल्कुल थोड़ी सी डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च तीखापन करने के लिए। और यहाँ पर थोड़ी सी डालेंगे हींग, इससे एसिडिटी नहीं बनेगी। और एक चम्मच भर के डाल दीजिए कसूरी मेथी। मेथी से भी बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और आधा चम्मच के करीब डाल दिया है मैंने तेल। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक गाढ़ा घोल बना लीजिए। यहाँ पर मैं कोई खाने वाला सोडा या बेकिंग सोडा या इनो का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। उसकी जगह पर मैंने तेल डाल दिया है और तेल मोन का ही काम करता है। इससे अच्छे सॉफ्ट स्पंजी जो हमारे लौकी के पकोड़े बनाएँगे, वो बढ़िया बन के तैयार होंगे। और इस तरह से पाँच मिनट अच्छे से घोल लेना, जिससे घोल में हवा भर जाए। हवा भरने से जो हमारा पेस्ट होता है वो बिल्कुल हल्का हो जाता है और उससे अच्छे पकोड़े या हम जो भी बनाते हैं बढ़िया बनते हैं। और अब हम जो लौकी के पीस कट करके रखे थे उनको घोल में डाल देंगे और अच्छे से डुबो देंगे ताकि इनके ऊपर बेसन अच्छे से कोट हो जाए। और तेल को पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और मीडियम गरम तेल रखना है और एक एक करके उठाते हुए सभी पीस को कढ़ाई में डालते जाएँगे। और साथ में जो ये बूंदी बन रही है, ये भी बहुत टेस्टी होगी। ये देखिए, मैंने कढ़ाई को भर दिया है और जो बाकी के बचे हैं उनको बाद में पका लेंगे और हल्के हल्के हाथ से इनको पलटते रहिएगा। और जब हम इस तरह से सब्ज़ी बनाते हैं तो सभी को पसंद आती है। बूढ़े बच्चे सभी खुश होके खाते हैं। और ये देखिए अलट पलट करके मैंने अच्छे से पका लिया है। इसे जो लौकी के पीस हैं, वो भी काफ़ी हद तक पक गए हैं। और जो ये छोटी छोटी बूंदी थी, उनको भी निकाल लेंगे, इनका भी इस्तेमाल करेंगे। और यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में एक चम्मच भर के तेल लिया है और इसको धुआंधार गर्म होने के बाद एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन और थोड़ी सी हींग डालकर चटकने तक पकाने के बाद चॉप किए हुए प्याज डाल दिए हैं। इनको भी गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएँगे और साथ में डाले हैं कुछ कड़ी पत्ते, उनको छोटा छोटा कट करके डाला है।
और प्याज डालने के बाद डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी होता है तो प्याज डालने के बाद ही डालें। अगर हम डायरेक्ट डालेंगे तो तेल के अंदर छींटे उठेंगे और उनसे आपका हाथ जल भी सकता है। इसलिए प्याज डालने के बाद ही मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है और यहाँ पर प्याज भी गोल्डन ब्राउन हो गए हैं और दो टमाटर को पीस के डाला है। इसको भी दो तीन मिनट चलाते हुए पका लेंगे। टमाटर को तीन चार मिनट पकाने के बाद मसाले डालेंगे। बिल्कुल कम मसालों का इस्तेमाल करेंगे। आधा चम्मच लहसुन वाली चटनी डाल दीजिए, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला डाल दीजिए और इनको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डाला है अमचूर का पाउडर। इसे अच्छा खट्टापन होगा तो सब्ज़ी और भी टेस्टी लगेगी। और जब साइड से तेल निकलने लगे तो एक गिलास भर के डाल देंगे पानी। पानी आप ग्रेवी के हिसाब से डाल सकते हैं और टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे नमक। एक चम्मच भर के डालेंगे कसूरी मेथी और सभी को चार पाँच मिनट पकाएँगे ताकि सभी मसाले अच्छे से पक जाएँ और सारा फ्लेवर पानी में मिक्स हो जाए। और जब एक उबाल आ जाए तो हम डाल देंगे सभी लौकी के पीस जिनके हमने पकोड़े बना के रखे हैं और साथ में डाल देंगे जो बूंदी बनी थी उनको भी डाल दीजिए, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और अच्छे से मिक्स करके हल्के हाथों से पाँच मिनट ढककर स्लो फ्लेम पर पकाएँगे, क्योंकि जो हमने पकोड़े बनाए हैं वो पहले पके हुए हैं तो उन्हें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पाँच मिनट पकाएँगे। और ये देखिए कितने अच्छे से सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है, बहुत ही टेस्टी और लाजवाब सब्ज़ी है। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.